आज हम बनाने वाले हैं करेले की सब्ज़ी। सभी लोगों की यह शिकायत होती है कि करेले की सब्ज़ी खाने में बहुत ही कड़वी लगती है, लेकिन अगर आप इस तरीके से करेले की सब्ज़ी बनाते हो तो करेले की सब्ज़ी कभी भी कड़वी नहीं बनेगी। सेम स्टेप आप फॉलो कीजिएगा, आपकी करेले की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो नमस्ते friends, welcome to my Narmada tasty food. तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम करेले लिए हैं। सबसे पहले मैंने करेले को धो लिया था, उसके बाद पीलर की हेल्प से इनका जो ऊपर का छिलका होता है उसे निकाल दिया था। तो छिलका हमें ज़्यादा नहीं निकालना है, जितना हमें इजी लगे उतना ही हम इसका छिलका निकाल देंगे। और फिर इसके बाद मैंने इनको इस तरह से लंबाई में कट कर लिया है। तो जैसे चाहे वैसे आप इन्हें कट कर सकते हैं, गोल शेप में भी आप इन्हें कट कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इनमें एक चम्मच नमक डाल दिया था। नमक डालने के बाद पूरा एक घंटे के लिए मैंने इन्हें रख दिया था। आप देख सकते हैं कितना सारा पानी नमक का रिलीज़ हो चुका है। तो इसके बाद हम इन्हें दो से तीन बार अच्छे से वॉश करेंगे। तो ये देखिए, मैंने इनको दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और इस तरह की छलनी में रख दिया है ताकि इनका सारा पानी निकल जाए। जब हम इस तरह से करेले की सब्ज़ी बनाते हैं तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, बिल्कुल भी करेले की सब्ज़ी कड़वी नहीं बनती है। इसके बाद हम कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। ऑयल को हमें बहुत ही अच्छे से एकदम धुआं वाला गर्म करना है और इसके बाद हम करेले को पहले फ्राई करेंगे। तो एक साथ करेले को हम फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हम करेले को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने, आप देख सकते हैं, थोड़े से करेले डाल दिए हैं और इस तरह से इनका थोड़ा सा कलर चेंज भी हो चुका है। थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक हम करेले को फ्राई करेंगे और इसके बाद हम इन्हें निकाल लेते हैं और सेम इसी तेल में हम बचे हुए करेले को भी फ्राई करेंगे इसी तरीके से। तो बस इन्हें भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और जब तक ये मीडियम फ्लेम पर फ्राई हो रहे हैं तब तक हम इनके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली हैं दो प्याज और प्याज के साथ में ही हमें लेना है इस तरह का कच्चा आम। तो कच्चे आम को आप करेले में ज़रूर से ऐड कर दीजिए, क्योंकि इससे करेले का जो टेस्ट है वो कई गुना बढ़ जाता है। बहुत ही टेस्टी करेले की सब्ज़ी बनकर तैयार होती है, बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनती है। तो बस इसके बाद हम इस कच्चे आम का छिलका निकाल देंगे।
यदि आप करेले की सब्ज़ी में कच्चे आम का यूज़ नहीं करना चाहते हो तो फिर आप इसमें दो बड़े चम्मच के करीब अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। लेकिन आपको कच्चे आम या अमचूर पाउडर में से कोई भी एक चीज़ ऐड ज़रूर करनी है। और इसके बाद हम इसे इस तरह से कट कर लेंगे। तो आम को हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और इस गुठली को हम निकाल देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। और अब हम ले लेंगे ग्राइंडर जार और सबसे पहले हम प्याज इसमें ऐड कर देंगे। प्याज डालने के बाद हम इसे भी इसमें डाल देंगे और यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच सौंफ और थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके। और ये देखिए, पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं करेले को। तो करेले भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, हल्का सा इनका कलर चेंज हो चुका है, थोड़े से ये क्रिस्पी भी हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। सेम इसी ऑयल में हम थोड़ा सा ऑयल और ऐड करेंगे ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए। और इसके बाद एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच राई डाल देंगे, थोड़ी सी हींग डाल देंगे। एक्स्ट्रा ऑयल डालने के बाद ऑयल को आप पहले थोड़ा सा गर्म भी कर लीजिए। और इसके बाद पेस्ट जो हमने बनाया था वो डाल देंगे। इसी को धो के हम थोड़ा सा इसमें पानी भी ऐड करेंगे। करेले की सब्ज़ी में थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑयल ही डलता है, तभी करेले की सब्ज़ी टेस्टी बनती है। और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मिक्स करने के बाद हम इसमें मसाले भी ऐड कर देते हैं। तो एक बड़ा चम्मच रेड चिली पाउडर डाल देंगे, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे और एक चौथाई हम इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर देंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। अच्छे से हम सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। और ये देखिए, मसाला अच्छे से भुनने लगा है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हो। इसके बाद हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम मसाले को भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाला बहुत ही अच्छे तरीके से भुन चुका है, कितना दानेदार दिखने लगा है। बिल्कुल इसी तरह से मसाले को हमें भूनना है, तभी करेले की सब्ज़ी टेस्टी बनती है। और ऑयल भी इसमें से अच्छे से सेपरेट होने लगा है। तो बस इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे करेले। करेले डालने के बाद मसाले में करेले को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे।
पाँच मिनट बाद हम इसे फिर से चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि मसाले में करेले बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स हो चुके हैं। तो बस अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और इसके बाद गरम मसाले को भी इसमें मिक्स करेंगे। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी और एकदम चटपटी और बग़ैर कड़वी लगे हमारी करेले की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए ठंडी हो जाने पर हम इसे सर्व भी कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं करेले की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है। टेस्टी बनने के साथ साथ ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनी है। तो Friends, आप भी इसी तरह से करेले की सब्ज़ी ज़रूर बनाइए। और हाँ, अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को Like कीजिए, कमेंट करिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सब्सक्राइब नहीं किया हो चैनल को तो कर लीजिए। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।